देता हूँ तो सबसे पहले ये है, ये है, ये है, ये है, ये है, बहुत से हैं, बहुत से हैं, बहुत से हैं। अगर आपके पास उतना बजट नहीं है कि आप एक खुद का सेटअप क्रिएट कर पाएँ, उतना बजट नहीं है, डेढ़ दो लाख आपके पास नहीं है कि आप एक बजट मतलब अच्छा खासा सेटअप क्रिएट कर पाएँ, तो आपके पास एक ग्रीन स्क्रीन होना चाहिए, क्योंकि ग्रीन स्क्रीन से आप बैकग्राउंड को कट करके और अच्छे अच्छे बैकग्राउंड लगा सकते हो, जो कि लाखों के करोड़ों के सेटअप को भी आप अपने बैकग्राउंड में लगा सकते हो। बट सवाल ये उठता है कि कितने भाई लोगों के पास में ग्रीन स्क्रीन नहीं है, तो अब ग्रीन स्क्रीन के बिना बैकग्राउंड कट कैसे होगा? लेकिन आपको घबराना नहीं है, अगर आपके पास भी ग्रीन स्क्रीन नहीं है तो आपको कमेंट कर देना है। अगर आपके पास उतना बजट नहीं है चार पाँच सौ के लगभग में कि आप एक ग्रीन स्क्रीन ले पाएँ, तो आपको बस कमेंट कर देना है कि भैया बिना ग्रीन स्क्रीन के ग्रीन स्क्रीन जैसा बैकग्राउंड कट करके वीडियो क्रिएट कैसे करें। मैं प्रॉपर वीडियो ला दूंगा और आपको बता दूंगा बिना ग्रीन स्क्रीन के बैकग्राउंड कट कैसे किया जाता है। मुझे पहले पता होता तो मैं ग्रीन स्क्रीन के बजाय आप जो ये ग्रीन स्क्रीन देख पा रहे होंगे इसके बजाय मैं उसी से काम चलाता, बट मैंने ग्रीन स्क्रीन जब ले लिया तो मुझे पता चला। बट अब कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको बता दूंगा बिना स्क्रीन, बिना ग्रीन स्क्रीन के कैसे बैकग्राउंड को कट किया जाता है। लेकिन अभी फ़िलहाल का जो वीडियो है वो है जिनके पास ग्रीन स्क्रीन है। ग्रीन स्क्रीन आपके पास है, लेकिन आप सोचते हो कि भैया ग्रीन स्क्रीन के लिए जो बैकग्राउंड वॉलपेपर्स आते हैं उसको आप आ, कैसे लें, कहाँ से लें, और आप लेते भी हो तो कहाँ से लेते हो? जाते हो गूगल पे सर्च करते हो Background setup background ये सब आप बोलते हो और आके डाउनलोड करके अपने वीडियोस में लगाते हो, जो कि हर एक कोई यूज करता है। और कहीं ना कहीं उस पर बहुत ज़्यादा चांस रहता है कि आपके बैकग्राउंड पे कॉपीराइट भी आ जाए। आपको पता होगा कि बैकग्राउंड पर भी कॉपीराइट्स आते हैं, तो कॉपीराइट्स आ गए तो भैया उस वीडियो से आपका फ्यूचर में कभी भी अर्निंग नहीं होगा, और अर्निंग भी होगा तो कॉपीराइट दे देगा तो आपके चैनल पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ सकता है। तो कहीं ना कहीं आप बोल सकते हो कि वो मतलब बहुत ज़्यादा डेंजरफुल है, हार्मफुल है, क्योंकि वहाँ से आपको डाउनलोड नहीं करना चाहिए ग्रीन स्क्रीन को। और अगर आप कहीं ना कहीं फ्री करते हो तो फ्री में आप बोल सकते हो कि बहुत ज़्यादा घटिया घटिया देता है, कोई भी अच्छा क्वालिटी का नहीं देगा। और अगर आप फ्री, फ्री यूज करते हो तो आज से आप फ्री को भूल जाओगे, क्योंकि इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव आपके लिए मैंने लाया है बैकग्राउंड ग्रीन स्क्रीन का जो भी है। आप ग्रीन स्क्रीन को कट करके वो बैकग्राउंड लगाइए, हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा। मैं व्यू दिखा देता हूँ कि कितना ज़्यादा मैंने लाया है, और आप खुद से क्रिएट कर सकते हो, वो भी पिक्सल लैब से। यकीनन आप पिक्सल लैब से क्रिएट कर सकते हो ग्रीन स्क्रीन के लिए बैकग्राउंड, बैक बैकग्राउंड। ओके, तो आपको मैं दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले ये है, ये है, ये है, ये है, ये है, बहुत से हैं, बहुत से हैं, बहुत से हैं। मैं आपको दिखाया इतना सारा, इतना सारा बैकग्राउंड को आप क्रिएट कर सकते हो पिक्सल लैब से, और आप जो चाहो वो क्रिएट कर सकते हो बैकग्राउंड को। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, आपको बताते हैं पिक्सल लैब में चल करके कि कैसे आपको क्रिएट करना है। और आज तक का मेरे ख्याल से यूट्यूब पे ये ऐसा वीडियो होगा जिससे आप लोग पिक्सल लैब से ग्रीन स्क्रीन के लिए अपने खुद के लिए बैकग्राउंड क्रिएट करते हो। तो चलिए बताते हैं आपको कि कैसे बैकग्राउंड क्रिएट करना है। लेकिन उससे पहले चैनल पे ना है तो सब्सक्राइब करो, क्योंकि वीडियोस बहुत लोग देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हो। क्यों यार, सब्सक्राइब करो और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, वीडियो अच्छा लगेगा तो। चलिए वीडियो शुरू करते हैं, आपको बताते हैं पिक्सल लैब में सीधे से चल के मोबाइल स्क्रीन।
तो इस बैकग्राउंड को बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगा पिक्सल लैब। तो पिक्सल लैब को सबसे पहले ओपन कर देना है। पिक्सल लैब ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को आपको मिल जाता है। ओके, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, न्यू टेक्स्ट पे यहाँ पे आपको एक बार क्लिक करना है और यहाँ से इस टेक्स्ट को डिलीट करना है। आप एक क्रिएटर हैं तो आप, आप सबको ये सब पता ही होगा। तो यहाँ पे मैं डिलीट इस टेक्स्ट को करता हूँ और उसके बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है। जैसे आप यूट्यूब थंबनेल बनाते हो, जितना रेशियो का यूट्यूब थंबनेल के लिए आप सिलेक्ट करते हो वैसे ही आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो सबसे पहले जिसको नहीं पता है मैं बता देता हूँ, उनके लिए आप वीडियो में बने रहें, ठीक है। आपको पता है, आप वीडियो में बने रहें, मैं बता दूंगा कि कैसे बनाया जाता है, ओके। तो यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है और इमेज साइज पे क्लिक करना है, कस्टम पे आपको क्लिक करना है। और कस्टम पे क्लिक करने के बाद मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी बता दिया, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा धीरे से बता देता हूँ, ओके। यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद इमेज साइज एक सेटिंग बोल के आएगा, तो इमेज साइज पे क्लिक करना है और कस्टम पे क्लिक करना है। इस सेटिंग पे कस्टम पे जैसे ही आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे यूट्यूब थंबनेल देखने को मिल जाएगा, तो यूट्यूब थंबनेल पे आपको क्लिक करना है, ठीक है, और ओके पे क्लिक कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे फाइव सेटिंग्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक ए बोल के आ जाएगा, एक सेटिंग बोल के आ जाएगा और एक बॉक्स टाइप का यहाँ पे बोल के आ जाएगा। चौथे नंबर पे जो सेटिंग होगा यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, थंबनेल बनाने के लिए जो भी बैकग्राउंड आप बना रहे हैं उसके लिए कलर्स पे आपको क्लिक करना है। कलर्स पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे ग्रेडियंट पे क्लिक करना है, इसके नीचे, ठीक है, कलर्स के नीचे ग्रेडियंट बोल के एक सेटिंग आएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और उसके बाद मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ये सब बना के रखा है, तो कैसे मैंने बनाया है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पे आपको जैसे ही आप ओपन कीजिएगा तो कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा, आपको मैं बता देता हूँ कैसा। सबसे पहले यहाँ पे ब्लैक होगा और यहाँ पे एक वाइट होगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ ऐसा देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। जैसे ही आप ओपन करते हो तो मैं अब आपको बता देता हूँ। यहाँ पे मोस्ट इम्पोर्टेंट जो सिक्स सेटिंग्स है यहाँ पे सबसे ऊपर है, मैं यहाँ पे डॉट शो कर रहा हूँ यहाँ पे ही। तो यहाँ पे एक सेटिंग पे अगर आप क्लिक करते हो, मतलब एक ग्लोइंग सेटिंग पे क्लिक करते हो तो यहाँ से आपका जो लाइट है वो ग्लो करने लग जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप क्लिक करते हो तो ऊपर से ग्लो, ग्लो अप होने लग जाएगा। यहाँ पे आप क्लिक करते हो तो स्लाइड से ग्लो अप आपका लाइट होने लग जाएगा और यहाँ पे क्लिक करते हो तो बीच में ग्लो अप आपका लाइट होने लग जाएगा। तो मैक्सिमम जो क्रिएटर्स होते हैं ऐसे ही थंबनेल का यूज करते हैं अपने वीडियो में। मैं भी करता हूँ, जितने भी थंबनेल पे आपने देखा है मेरे थंबनेल पे, इस वीडियो के थंबनेल पे, वो सब इसी पे मैंने क्रिएट किया है। और यहाँ पे दो और हैं तो आप देख सकते हो अपने हिसाब से, यहाँ पे भी आप सिलेक्ट करके बना सकते हो ईजिली। तो अब चलिए आपको यहाँ पे ग्लोइंग सेटिंग सब पता चल गया, कहाँ से कहाँ पे क्लिक करने से आप अपने मोबाइल में अपने से चेक कर लीजिएगा, ओके, कि किस, अ, ऑप्शन पे क्लिक करने पे कहाँ से लाइट आपका ग्लो हो रहा है आपके थंबनेल में, ओके। उसके बाद आपको यहाँ पे और सेटिंग्स को मैं कुछ बता देता हूँ, उसके बाद थंबनेल बनाना हम लोग स्टार्ट करेंगे, फिर बैकग्राउंड वीडियो के लिए बनाना हम स्टार्ट करेंगे, ओके।
और ये काइन मास्टर में आप यूज करते हो, अगर फ़ोन से आप एडिटिंग करते हो तो काइन मास्टर में, या फिर फिल्मोरा वगैरह से आप एडिटिंग करते होगे तो ये दोनों में यूज कर सकते हो ईजिली, कोई दिक्कत नहीं होगा। आप पीसी में, कंप्यूटर में, लैपटॉप में भी करते हैं तो ईजिली हो जाएगा आपका एडिटिंग और आपके वीडियो के बैकग्राउंड में आप इसको यूज कर पाएंगे ईजिली, कोई दिक्कत नहीं होगा बैकग्राउंड कट करके। ओके, तो यहाँ पे अब आपको यहाँ पे दो स्टिक्स देखने को मिलेंगे, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे और एक यहाँ पे, और मैं आपको बता दूँ नीचे एक यहाँ पे हो जाएगा और एक यहाँ पे हो जाएगा, आप देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों पे आप टच करके जिधर चाहो ले जा सकते हो। तो यही इम्पोर्टेंट है आपके थंबनेल को ग्लो कराने के लिए और थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाने के लिए। तो उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो बनाने के लिए सिंपली आपको कुछ नहीं करना है। जैसे मैंने यहाँ पे किसी भी कलर को आप सिलेक्ट कर सकते हो, जो भी कलर आपको अच्छा लगता है। तो मैं यहाँ पे ये सिलेक्ट कर लेता हूँ और ओके पे क्लिक करता हूँ। और प्रॉपर आप बोल सकते हो कि ब्लैक और इसका कम्युनिकेशन डेंजर है, तो आप चाहें तो इस पर भी वाइट वगैरह को सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन हम वाइट नहीं सिलेक्ट करेंगे, हम ब्लैक ही थोड़ा सा सिलेक्ट करेंगे जिससे अच्छा अट्रैक्टिव देखने को लगेगा। या फिर आप चाहें तो रेड भी सिलेक्ट कर सकते हैं, अपने हिसाब से चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जो आपका थंबनेल है वो एक नंबर हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा रेड मैं सिलेक्ट करके और ओके करता हूँ। तो आप देख सकते हो कि जो ये हमारा थंबनेल है एक नंबर का बन के रेडी हो चुका है। हम इसको वीडियो में यूज कर सकते हैं, पर थोड़ा सा मैं अभी और काला कर देता हूँ इसको और ओके पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे ये हमारा थंबनेल बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम सेव करेंगे इसको सिंपली। तो सेव करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे और सेव एज इमेज पे क्लिक करने के बाद सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देंगे। आपको कस्टम वगैरह पे सिलेक्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि वीडियो में ना यूज करना है। तो सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देंगे। अब इससे फ़ायदा आपको ये होगा कि फ़िलहाल में कभी भी आपकी वीडियो पे कॉपीराइट नहीं आएगा, क्योंकि कॉपीराइट जब भी आता है आप कहीं से जाके बैकग्राउंड डाउनलोड कर लेते हो और कॉपीराइट आ जाता है तो होता क्या है कि आपके चैनल पे इफेक्ट तो पड़ता ही है, साथ में आपका जो भी अर्निंग होगा वो आधा उसके पास चला जाता है जिसने कॉपीराइट आपके वीडियो पे दिया है। तो आपको बिल्कुल गलती नहीं करना है और कॉपीराइट से बचने के लिए आप इसका यूज कर सकते हैं और अट्रैक्टिव होगा, क्योंकि जो आप थंबनेल यूज करते हो उससे कई ज़्यादा अट्रैक्टिव आपका ये थंबनेल होगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, साथ में जय हिंद।